अलो दियर स्टूडेंट्स एंपेरेंट्स एक ये बहुत दिनों से ही चर्चा थी कि यार एंटी ने अनाउंस तो कर दिया एजुकेशन इनिस्टर ने बूला था कि लाइक जी ही नीट अलसो तो कंपंसेट थे स्टूडेंट्स फोर दिस कोवर्ट ताइम there will be some choices in the form of section A and section B section A में 35 questions compulsory होंगे और section B में 15 questions होंगे हर subject में जिसमें से आपको क्यों दस करने होंगे सबका ये doubt था मेरा भी ये doubt था कि यार 15 में से 10 बच्चाओ उमार पे कैसे करेगा आप उसको check कैसे करेंगे तो अब उसको लेके उन्होंने clarity दी है और वो ही clarity दी है जो सबसे sensible answer हो सकता था तो आज ये story मेरे सबसे 20-20 गंटे पहले कि ये story है मेरी भी नजर नहीं गई अभी मेरी नजर गई तो इसको मैं बिलकुल अभी आप लोगों के लिए लेके आया हूँ आप लोगो पता चल गया होगा जिनको नहीं पता है उनको मैं डीटेल में समझा दू देखिए इंदुसान टाइमस नहीं ये story लिखी है कि भई दो हफते के बाद NTN एनाउंस किया है कि भई paper pattern के अंदर जो होगा आपको उसमें जो marking pattern है उसकी clarity नो ने दी है clarity क्या दी है the test pattern has been modified in every subject आपको पता है 35 questions mandatory मतलब उसमें कोई choice नहीं और बाकी 15 में से 10 करने है so it is important that the candidates do not attempt more than 10 questions तो ये उनकी advisory है कि भई आप 15 में से 10 ही करें और अगर आप जादा करते हैं तो only the first 10 attempted questions will be considered for evaluation or marking said the response shared by the official NTA email this is the first time since inception that the exam pattern for need has been changed इससे पहले तक हमेशा आपको था 45-45 questions उस तरह के रहते थे even biology एकी section आता था 90 questions के नाम पे इस बार वो section भी बड़ी market की है botany और geology तो ये चीज इस बार पहली बार change हुई है तो अब देखिए समझेए let's say physics की बात करूँ मैं 50 questions है पहले 35 तो mandatory होगे अब अगले 15 में आप मान के चलिए कि आपने 36 वा किया 37 वा किया 38 छोड़ दियो और उसके अलब आगी सारी कर दिये response 10 का ही लिया जाएगा और किन 10 का लिया जाएगा जो serial order में सबसे पहले आएंगे आप में समझेगा मैंने पहले कौन सा गुला वरा क्योंकि ये कोई software तो है नहीं it's not a computer-based test OMR के patent पे चलेंगे तो serial number में जो पहले 10 question आएंगे उनी को के वले evaluation के लिए consider किया जाएगा तो अभी ये चीज बिलकुल हट चुकिया फिर भी में trends देखता हूं लोग कह रहे है एक्टूबर में करिए patent change कर दिया बीस question extra read करने पढ़ेंगे तो time बढ़ाईए तो यार ये तो मुझे लगता नहीं कुछ होना है कि कि ऐसा जी देखेंगे तो J.E. में भी questions बढ़े थे कि J.E. में इतना time का उख रंच नहीं रहता J.E. में इसमें number of questions कम रहते है बट वहां भी questions बढ़ाया तो change नहीं हुआ तो मुझे ही लगता है यहां भी यह change होना है बट हाँ आप लोगों का exam पहले ही थोड़ा ज़्यादा speed मांगता है 180 minutes में 180 questions से 20 questions और read करने है और उसके decide भी करना है कौन सा करना है कौन सा छोड़ना है तो यार अब जो भी आप mock test दें प्लीज उसकी practice करिए वो सकता है कही institute software में उसको implement नहीं कर पाए बट MR में तो easily आप करी सकते हैं और खुद से करके देखिए खुद से अपना time देखिए extra questions read करके decide करने के जो अपनी abilities है इनको थोड़ा सा शार्पन कीजिए आज भी देखिए अपन बात कर रहे है 27 जुलाई को तो अभी भी आपके पास 12 सितंबर से पहले time है you can do this इतना कोई tough काम नहीं है अगर अपने को concepts पे command है तो और भी कोई related update आपके लिए होगी तो आपको पता ही है कि आए होती है उसको बिल्कुल आप सच मान सकते हैं और कभी अगर संच्या होता है तो मेरी करफ से पहले ही लिख दिया जाता है कि वही है कि वहल सूतरों की उसके साफसे it's not a confirmed news but this seems to be a confirmed कुछ telegrams group में mail भी घूम रहा था और यह एक logical solution मुझे दिख रहा था तो करिये दियारी happy preparation to all of you और भी कोई आपको help चाहिए जो पुराने मेरे paper stall down में कोई भी question आपको कोई और explanation चाहिए just a comment box में comment कीजिए और आप telegram के थू या app के थू भी आप पहुत सारी चीजें में से gain कर सकते हैं so there are multiple ways to contact me तो आपको जब भी आपको help चाहिए you can contact me all the rest